हेलो दोस्तों मैं विक्कर आज मतरा आप सभी का मारे यूटूब चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है आज की वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले हैं बढ़े-बड़े यूटूबर्स ने जो है क्या है को यसे बताता है कोई वेश से बताता है लेकिन मैं आपको आज बिल्कुत सही तरीका बताने वाला हूँ के से आप टाइगल टैक्स और डिस्क्रिप्स अच्छे से लिख सकते हो और आपनी वीडियो को रैंक में ला सकते हो क्योंकि में जो topic होता है में जो चीज होती है वो टायकन टेग और description ही होती है जो आपकी वीडियो को सर्च में लाती है तो आज की वीडियो में आप सभी को यही बताने वाले हैं चले ही वीडियो को करते हैं शुरूच छोटे से intro के बाद तो दोस्तो जैसी कि मैंने आप सभी को बताया कैसे आपको सब कुछ करना है वह आप सभी को अभी वीडियो में बताने वाला हूँ और आप सभी से एक रिक्वेस्ट है अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं के तो सब्सक्राइब करें लिजी और वीडियो अच्छे पॉपस्ट मारें इसके लिए आपको क्या करना है आप को मैं णुप सर्चेबल है करें नाई बना है जैसे कि वीडियो के से लिखने यहीं इसी चीजे के टोकिक पर वीडियो बना रहा हूं तो इसमें मैं कौन सा title डालूंगा तो इसमें title वो डालूंगा जो सभी लोग search करते हैं जिसको जो searchable topic होता है सिरफ आपको वही title रखना है जैसे कि अगर मान लीजे आप search करते हैं how to grow youtube channel अगर आप इस topic पर video बना रहे हो तो आपको वही title सबसे best होता है जो सभी search करते हैं अब इसका कैसे पता लगाने मान लीजे आप किसी भी चीज के उपर video बना रहे हो किसी भी topic के उपर video बना रहे हो आप पहले अपना कोई भी topic जो है आप YouTube पे search कर लीजे जो सबसे उपर आएगा जो सबसे उपर सबसे अच्छा लगेगा आप उसको copy कर लीजे और उसमें थोड़ा बहुत change करके उसको अच्छे से उसी को डाल लीजे उससे क्या होगा कि आपकी video भी rank करेगी क्योंकि 50% जो होता है वो main title होता है 50% title होता है आपकी video rank कराने के लिए 50% काम जो होता है वो title का होता है अब करते हैं description की बात तो description भी बहुत मैंने बहुत जरूरी है क्योंकि description का 40% 40% जो आपकी video को rank मिलाता है वो description होता है description आपको कैसे लिखना है description आपको यह से लिखना है सबसे पहले आपका जो भी title है आप उसका जो main topic है जैसे how to write, title, text तो आपको ये लिख देना है ये से डाल देना है जैसे मेरे description में आपको दिख रहा होगा 1, 2, 3 इसी तरह how to write जो भी searchable topic है आपको searchable title है आपको वही description में भी डाल देना है उससे कोई click bet भी नहीं होगा ठीक है उसके बाद आपको जो भी आपने वीडियो में बताए जो भी cover किया है वीडियो में आपको आपने social link बगएरा डाल के उसके बाद all about covered in this video एसा लिख करके जैसे मैंने लिखा है ठीक है उसके नीचे आपको वह एक एक करके वह डाल देना है उससे क्या होगा यूटूब की policy के खिलाब भी नहीं होगा और वो आपकी वीडियो rank करने में मदद करेगा अब करते हैं tax की बात तो tax कुछ लोग बताते हैं कि जो आपकी वीडियो है उसी से related आपको tax डालने चाहिए जी नहीं ऐसा बिलकुल नहीं है क्योंकि अगर आप उसी से related tax डालते हो तो आपकी वीडियो वाइरल होने के chance बहुत कम होते हैं क्योंकि आपको tax ऐसे डालने हैं जो searchable tax होते हैं आपको वही डालने हैं माल लीजे आपने एक वीडियो बनाया how to write title tax तो आपको शुरू में क्या करना है आपको शुरू में तो यही टेक लगा देना है फिर आपको डाल देना है टाइटल टेक्स कैसे लिखें ठीक है how to write title how to write tax एसे अलगा-लग करके आपको छोटा-छोटा बड़ा-बड़ा सभी तरह के टेक्स अच्छे से लगाने हैं और अच्छे से लगाने के बाद आपको जो एक ओट टोपिक आपको बता देता हूँ वो भी मैं इस वीडियो में कवर कर रहा हूँ आप सभी को बता दूँ आप जो भी थम्नेल लगाते हो बहुत एक्ट्रेक्टिव बनाओ अगर आप एक निव यूटूबर हो तो अट्रेक्टिव थम्नेल से क्या होता है यूटूब जो है यूटूब में एक फ्यूचर होता है जो स्टुडियो बीटा आया है उसमें एक फ्यूचर दिया गाए इंप्रेसन का यूटूब आपकी वीडियो को दूसरों के साथ सेर करता है वो उसको दिखाता है इंप्रेशन बेजता है उसके पास अगर आपका थमनेल है तो उससे क्या होगा वो बंदा देखते ही उस पर किलिक करेगा और किलिक करते ही आपको व्यूज आने की संभावना बढ़ जाती है उससे आपके व्यूज बहुत जादा आने की संभावना रहती है क्योंकि आगर आपका CTR CTR जो है अगर 15 के बीच मेना तो भाइसाब आपकी वीडियो वाइरल होने से कोई नहीं रोग सकता तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते है निव वीडियो में अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नेगे तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को कर दीजिए लाइक तब तक के लिए जैहिंद बंदे मातरा